आज हम Coulombs law का जो फॉर्मूला था आपका F equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square, उस फॉर्मूले को हम gauss theorem के हेल्प से इंट्रोड्यूस या निकालेंगे आपका, डिड्यूस कराएँगे आपका होगा। gauss theorem क्या बोलता था? gauss theorem बोलता था किसी क्लोज्ड सरफेस से जो टोटल फ्लक्स आउटसाइड या इनसाइड या पास होता है आपका, वो कितना होता है आपका टोटल फ्लक्स जो भी पास होगा वो होगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो इसको देख के हम तो phi is equal to Q upon epsilon naught, इस फॉर्मूले का यूज करके हम लोग क्या करेंगे, हम इस फॉर्मूले का यूज करके हम Coulombs law का ये वाला फॉर्मूला तक जाएँगे आपका F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो आप इस फॉर्मूले का यूज करके आप यहाँ तक पहुँचेंगे आपका। तो यही है आपका आज का topic, exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आप लोगों का। तो सबसे पहले मान लेते हैं एक पॉइंट है आपका, ओ पॉइंट है आपका, ठीक है। एक ओ पॉइंट है जहां पर आपने एक चार्ज प्लेस कर रखा है, कितना चार्ज, क्यू चार्ज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। हमको ना इधर पर फोर्स निकालना है, मान लेता हूँ इधर पर हमको क्या करना है, फोर्स आपका निकालना है आपका, इस पॉइंट पर आपको फाइंड आउट करना है कूलम्ब्स फोर्स, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है आपकी, आर है। तो अब हमको क्योंकि gauss theorem की हेल्प से हमको निकालना है, तो सबसे पहले gauss theorem क्या होती है, gauss theorem हमेशा क्लोज सरफेस से निकलती है और यहाँ तो कोई क्लोज सरफेस है ही नहीं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से गॉसियन सरफेस कंस्ट्रक्ट करेंगे इस चार्ज के शेप का, क्योंकि ये चार्ज पॉइंट के शेप में है तो जो गॉसियन सरफेस बनेगा भी वो पॉइंट का थोड़ा बड़ा रूप बनेगा, एकदम पॉइंट के जैसा ही। तो पॉइंट के जैसा कौन होगा फिर आपका स्फीयर। तो यहाँ पर से आप लोग क्या करोगे कि स्फीयर आपका ड्रॉ कर देंगे, तो वो हो गया आपका गॉसियन सरफेस, ठीक है। तो हमने बना दिया है गॉसियन सरफेस पूरा का पूरा आपका। अब इस पॉइंट का नाम मैं देता हूँ पी पॉइंट। यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट ले लेता हूँ मैं, ये क्या है आपका, एक बहुत ही छोटा एलिमेंट जिसका जो एरिया है वो कितना है आपका, डी ए है। तो इसका एरिया वेक्टर कहाँ को होगा करेक्ट, परपेंडिकुलर आगे को, ये हो गया डी ए, कोई दिक्कत नहीं। ये जो चार्ज है ये मान लेते हैं आपका प्लस है आपका, ठीक है। तो प्लस चार्ज से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो क्या होता है, सीधे बाहर को निकलता है ऐसे करके। तो इस पॉइंट पर कहाँ को जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, ये हो जाएगी सीधे आगे को, ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड, ये एरिया वेक्टर, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पर दोनों की डायरेक्शंस क्या है आपकी सेम। तो अब सबसे पहले हम निकालते हैं आपका कि स्मॉल फ्लक्स आपका इस पी पॉइंट से जाने वाला क्या स्मॉल फ्लक्स, वो कितना हो जाएगा आपका, पी पॉइंट से जाने वाला स्मॉल फ्लक्स डी फाई, वो हो जाएगा आपका E into D A. Direct formula, अगर दोनों सेम डायरेक्शन में होते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड तो सीधे मल्टीप्लाई करो E D A. Total flux कितना हो जाएगा फिर, टोटल फ्लक्स मतलब इस पूरे के पूरे क्लोज सरफेस से जाने वाला टोटल फ्लक्स, पहले हमने छोटे से निकाला, अब टोटल फ्लक्स पूरे के पूरे उससे, तो वो हो जाएगा आपका सीधे ही integration E D A. Integration की जगह क्लोज इंटीग्रेशन ई डी ए, क्यों, क्योंकि पूरा का पूरा सरफेस क्या है आपका क्लोज है, ये स्पेयर है, स्पेयर आपने देखिए प्लास्टिक की बॉल या कोई भी बॉल जो होती है वो चारों तरफ से पूरी की पूरी बंद होती है आपका, तो तभी हमने क्या लगा रखा है आपका गोल कर रखा है, वही आपका स्पेयर, ठीक है।
यहाँ पर से इलेक्ट्रिक फील्ड आया बाहर आपका और ये बन गया है इंटीग्रेशन डी ए। अब क्लोज इंटीग्रेशन डी ए क्या होगा, close integration D A, D A, A का मतलब एरिया, डी का मतलब स्मॉल एरिया ना, इंटीग्रेशन का मतलब एडिशन करते रहो। तो इन छोटे छोटे एरियाज को अगर आप ऐड करते रहोगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका total surface area of sphere, जो होता कितना है आपका, वो होता है आपका फोर पाई आर स्क्वायर। तो ये बन जाएगा आपका phi is equal to E multiply by four pi R square. इसको इक्वेशन नंबर वन बोलता हूँ, ठीक है। ये gauss theorem से पहले वाला फ्लक्स हमने लगा रखा है, अभी तक हमने कोई भी coulombs law का कुछ भी यूज नहीं किया। अब आते हैं gauss theorem में। तो अकॉर्डिंग टू gauss theorem क्या बोलता है, अकॉर्डिंग टू गॉस, गॉस ये बोलता है कि जब फाई होता है टोटल फ्लक्स वो कितना होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है। इसको इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं। अंदर जितना भी चार्ज है उसका epsilon naught. Equation one and two को अगर हम इक्वल कर देंगे आपका, from equation one and two से अगर हम दोनों को इक्वल कर देंगे तो कुछ ऐसा आ जाएगा, E into four pi R square is equal to Q upon epsilon naught, कोई दिक्कत नहीं। अब इसके बाद ई की वैल्यू कितनी आएगी फिर यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड, ये हो जाएगा आपका वन अपॉन, अगर मैं इन तीनों को नीचे भेजूंगा तो अच्छे से लिखूंगा तो ऐसा आ जाएगा one upon four pi epsilon naught, four pi और एप्सिलॉन नॉट का एक साथ, क्यू अपॉन आर स्क्वायर को अलग। तो ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला। अब ये ई पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड था ना, ये पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड है। आपको क्या पता चल गया है, पी पॉइंट का इलेक्ट्रिक फील्ड आपको पता चल गया है। तो पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है आपका, इतना। अगर लेट हम मान लेते हैं कि पी पॉइंट पर एक चार्ज रखा है आपका, यहाँ पर एक चार्ज रखा है आपने Q zero, let Q zero charge is placed at P. अगर P पर Q zero charge रखा है तो इसमें फोर्स कितना काम करेगा, फोर्स, फोर्स का फॉर्मूला होता है सिंपल से कि चार्ज कितना रखा है और उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, यही आपका फोर्स का फॉर्मूला होता है। फोर्स का सिंपल सा फॉर्मूला, कितना आपने चार्ज रखा है और उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है। तो यहाँ पर से बन जाएगा force equal to Q zero into E. तो यहाँ से क्यू जीरो इंटू ई की वैल्यू अभी अभी हमने निकाली है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अच्छे से अगर आप इसको अरेंज करेंगे तो एफ इज इक्वल टू आ जाएगा one upon four pi epsilon naught Q Q zero upon R square. तो यही तो एक्सप्रेशन होता है मेरे ख्याल से आपका coulombs law का। Coulombs law यही तो बोलता है वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, दोनों चार्जेस, अभी दो चार्ज क्या है, एक क्यू है एक क्यू जीरो है, दोनों का multiply Q one Q two upon R square. तो ये बहुत सिंपल सा आपका एक्सप्रेशन और exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।